हेलो गैस, आज मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ कुछ शेयर करने हैं बेस्ड ओन माई जो टीचिंग प्रोफेशन में अभी तक मेरा एक्स्पिरियंस रहा है इस टीचिंग प्रोफेशन के अंदर मुझे बच्चों से क्वेरी जाने लग रही थी आज कर रीसेंटी बहुत ज़्यादा के सर हम पढ़ जो रहे हैं तो I am sure कि मैं अभी जो आप लोगों को रीजन बताने वाला हूँ यह रीजन्स आप लोगों को convince कर पाएंगे कि आपको पढ़ना क्यों ज़रूरी है यह impact खाली आप लोगों के लिए रही और यह मैं parents के लिए भी बना रहा हूँ यह parents को भी देखना ज़रूरी है कि बच्चों के लिए पढ़ना ज़रूरी क्यों है ताके वो अपने बच्चों को inner urge create कर सके कि यह पढ़ने के जो reasons है जो सर ने अभी है मैं आपके साथ share करने वाला हूँ वो बच्चों के साथ आप लोग share कीजिए तो सबसे पहला जो point यहाँ पर मैं discuss करना चाहता हूँ वो है responsibly बच्चों आप यह समझो कि यह आपकी responsibility है पढ़ना है अपर लोगे से responsibility कैसे हुई आपके जो mom dad है वो भी तो कोई न को responsibility उठा रहा है आपके dad की अभी क्या responsibility है to earn to earn for the living आपके family के लिए जो भी earning needs होती है वो कौन पूरा कर रहा है आपके father जो सुबह से रात तक महनत करते हैं काम करते हैं तो यह वो अपनी जिम्मेदरी का पादन करते हैं वैसे ही आपके mom आपके mom क्या देखते हैं कि धर के सभी लोगों की जो की requirement है, homely needs वो fulfill करने की requirement सरूरत के कौन पूरी कर रहा है आपके घर में 23-25 आप पर आपके parents ने और कोई responsibility नहीं है, that is just to learn, to develop some skill in yourself, आप लोग कुछ profession चुन लो और अच्छे से अपने आपको develop कर लो, set करो, आप अपने आपके लिए earn करने हैं सीख जाओ, यह ही आपके उपर अभी तक responsibility आपके parents ने दे रखी है, जो 23-25 years के age तक आप लोगों को अपना नहीं रहती है, approximately, तो मेरा यह सबसे पहला biggest reason यह है कि आप लोगों को पढ़ना क्युछ ही है, वो है कि आपकी अभी यह responsibility है, आप पे और कोई responsibility आपने parents ने दाल नहीं रहती है, second very important point है, जो यहाँ पर मुझे लगता है, आपके कुद की self-respect, आप बोलोगे सर्व सेल self-respect के लिए पढ़ना, हाँ, आपकी भी कोई self-respect होती है, अभी, आपके family, आपके siblings, आपके relatives, आपके known person, जो भी आप society में, जो भी building में, जहां पे भी आप रहते हो, वहाँ के लोग, आपको खाली एक ही parameter पर evaluate करता है, वो है आपके studies, grades, marks, आप क्या कर रहे हो, आप क्या learn क कर रहे हो, आप कितना excel कर रहे हो, या तो curriculum या co-curriculum activities, आपके लिए यही एक benchmark set कर देते हो, और आपको इसी चीज पर आखना start कर देते हैं, आपको यह देखते हैं कितने अच्छे grade secure कर रहे हो, तो उससे होता क्या है, कि अगर आप अच्छे grade secure करोगे, आप या तो co-curriculum activity म excel कर रहे हो, जैसे drawing, painting, dancing, कोई भी तरीके के activity, जिसमें आप excel कर रहे हो, तो वहाँ पे भी आपका एक benchmark set हो जाता है, वो लोग देखते हैं कि बच्छा ठीक है, पढ़ाई पर नहीं कोई co-curriculum activity में expert है, उसके अंदर अच्छा कर रहा है, तो यह क्या होता है, आपको जिसके तरीके से comments आते हैं सबसे, वो आप लोगों के confidence level को या तो boost करेगा, या तो तोड़ देगा, जब आपको confidence level boost होगा ना दोस्तों, automatic आपके दिल में आपके खुद के लिए respect बढ़ेगी, और जब आपनी आपकी respect करना start कर दोगे, दुनिया का कोई भी इंक्सान ऐसा भी रहे करना चाता हो, वो है, it triggers your action, आप ये समझो कि आप कोई भी studies करते हो, कोई भी creative skills अपने अंदर inculcate करते हो, तो जब आपने पढ़ा, आपने पढ़ाई की, आपने कोई भी या तो professional के अंदर studies की, तो automatically आपका mind उस studies के related, उस learning के basis पे actions या कोई काम करने के लिए start करेगा, दे business को admin करना, या business को manage करने के related profession में, या तो job में, या तो अपने ही खुद के business के अंदर excel करने का सुच होगे, अगर आप कोई chartered accountancy का course adopt करते हो, तो जाहे इसी बात है, अब जो chartered accountancy की पीर के अंदर, जो काम होते है, return filing, accounting, ये सब के अंदर auditing, ये सब के अंदर excel होने का तो अगर आप कोई पहले learning लोगे, कोई specific niche area के अंदर कोई learning लोगे, कोई professional based careers होगे, या कोई भी curriculum related, या कोई आपने extra curriculum, या आपने creative skills अपने underdeveloped, accordingly आपके actions trigger होगे दोस्तों, तो अगर आप कुछ तरीके से act करना start पर गर जाइस बात है, अगर आप action लोगे, तो आपको results आ इस feeling के लिए, इस inner sense के लिए आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, और यही जब आप actions करते हो, results आते हैं, तो आपके जो बार बार results आते हैं, इसी से निकल करके आ रहे है, मेरा fourth point, that is public standing, अगर आपके results आने start हो जाते हैं, दोस्तों, तो आपके public image बनना बहुत ज़रूरी public image बने कैसे, आप दूसरों के लिए example कैसे site हो सकते हो, आप दूसरों के लिए example set कर पाओगे, अपने आपको as an example put up कर पाओगे, जब आप कुछ काम करोगे, जब आप कुछ ऐसा innovative या creative काम करोगे, लोगों से हटके काम करोगे, जिसकी आपकी services या आपके product जिसमें भी आप जब उसकी कोई market value हो, लोग आपको देख रहे हैं, लोग आपको समझ रहे हैं, लोग आपके actions देख रहे हैं, आपको as a doer देखते हैं, आपको as a doer देखते हैं, आपको as a procrastinator नहीं, आप कुछ काम कर रहे हो, आप कुछ काम करने लग रहे हो, आपको results आ रहे हैं, तो इस basis यहां पर बहुत अच्छी सहींगे कि इनसान अपने करमों से जाना जाता है तो आप अगर करम करोगे और जो मेरी बात समझो हर कोई जैसे काम कर रहा है वैसे ही आप भी करोगे तो आप में वो रूम में डिफरेंस क्या हो गया तो आपको क्या वो 95% लोग जो काम करते उसमें आना है कि जो तॉप 5% के लिस्ट के लोग उसके अंदर आना है किसको यह desire नहीं होता है किसके लिए यह goal नहीं होता है सब के लिए होता है लेकिन हर कोई उसके लिए related action नहीं ले पाता है तो अगर आपको पुब्लिक standing या पुब्लिक image क्रेट करना है या किसी और के लिए example सेट करना है तो आपको बिटा पढ़ना होगा और पढ़ाए आपके लिए 10 doors, it will open up various doors for you आपके लिए 10 दर्वा से खोल करके देदेगा और 5th point से हिसी से निकल करके आता है वो है opportunity grabber आप एक opportunity grabber बन जाते हो आप जैसे पढ़ते हो काम करते हो results आते outcome आते पब्लिक image बनती start हो जाती है आप जो भी field में जाओगे उस field के अंदर कोई ना कोई initiative लेने कि आपके अंदर इम्मत आ जाए आप innovate करना start करोगे आप अप आप कोई ना कोई innovations के बारे में सोचोगे आप अपने businesses या अपने काम के अंदर scale up करना start करोगे scale up होना यानि कि आप अपना जो अभी level पे business है या अभी level पे आपका जो profession है या जो भी services आप provide करते हो उससे 10 times जाने के बारे में सोचोगे यह सब mindset develop class होगी बेटा आप लोग जब पढ़ोगे अच्छे results लगोगे आपको confidence बीड़ होगा आपको self-esteem हाई होगा अपने responsibility उठाए होगी तो यही सारी चीज़े pile up करते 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 आप ए opportunity grabber बन जाते हो तो मेरे हिसाब से दोस्तों यह 5 points बहुत जरूरी है जो आपको convince करे क्या आपको पढ़ना क्यो जरूरी है मैं repeat कर ले तो एक बार first responsibility बिटा आपकी second आपके self-respect के लिए आपके लिए third point वो है trigger करेगा आपके actions को trigger करेगा fourth point it will help you for a public standing आपके public image create करके देगा fifth point जो के है वो है opportunity grabber या opportunity seeker आप एक opportunity grabber बन जाओगे दोस्तों future में I hope आपको यह मेरी video helpful लगी होगी और आपको पसंद आई है please इसको like कीजे share कीजे और मेरे चैनल को subscribe करना मत बूलना ताके मैं जबी भी ऐसी कोई videos जो आपके लिए helpful हो को लेकर क्या हूँ तो आपको उसक कि यह सुझाओगा कि असकी किष़ए घचार है आपको अचैनल को अटा दोस्तों आपको आपको अचैनल को जसे उसक। नहीं पूलना पीजिए ग्यमीशना चैनल को आपको खंगी साविंगर फंद रुटिस अचैनल केंशना जाड़ना कि यह लिए आए हूज पैर चैनल